Hey guys, this is Aashutosh Sharma. I hope you are doing well. तो गाइस, अगर आप नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज सब्सक्राइब दिस चैनल। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो गाइस, आज एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज के ऊपर हम बात करेंगे, समझेंगे कैसे लगाना है hip thrust, जो कि वुमेन्स के लिए रहती है। मोस्टली वुमेन्स उसको गलत परफॉर्म करते हैं, जिससे उनका लोअर बॉडी डेवलप नहीं होता है। तो बेसिकली ये गाइस एक्सरसाइज वुमेन्स के लिए है जिन्हें अपनी लोअर बॉडी अट्रैक्टिव चाहिए, लोअर बॉडी डेवलप चाहिए, बट वो गलत लगाते हैं जिससे उनकी लो बॉडी डेवलप नहीं होती है, हिप मसल डेवलप नहीं हो पाता है और बैक इंजरी हो जाती है, क्योंकि बैक इन पे टेंशन ज़्यादा बढ़ता है और बैक इंजर हो जाता है। मैंस भी लगाते हैं इस एक्सरसाइज को, इवन मैं खुद परफॉर्म करता हूँ but not a regular basis. मैं वन इन अ मंथ्स मैं इस hip thrust को परफॉर्म करता हूँ। चलिए इस वीडियो को पूरा देखेंगे अंत तक। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो again please subscribe this channel, support this channel. आप हमारे इस चैनल के वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, पहले हम बात करेंगे कैटल बेल से फॉर बिगनर्स कैसे लगाना है, ठीक है। फिर थोड़ा हम उसके बाद एडवांस पे जाएंगे, बारबेल से बात करेंगे कि बारबेल में कैसे लगाना है। आपका ये जो अपर बैक है ये नीचे पैड पे रहेगा पूरा, ऑलराइट। आपकी ये जो अपर बैक हमारा पूरा पैड पे है, ठीक है। आप देख पा रहे हैं मेरा जो पैरों की लेंथ है वो ज़्यादा बाहर नहीं है, ज़्यादा अंदर नहीं है, एक नॉर्मल सी लेंथ है, ऑलराइट। पैरों की जो चौड़ाई है, शोल्डर की लेंथ जितनी है, ज़्यादा बाहर नहीं है, ज़्यादा अंदर नहीं है, ठीक है। नाउ हमारी जो चीन है ये टूवर्ड्स नीचे रहेगी, ऑलराइट, ऐसे रहेगी, ऊपर नहीं रहेगी, ठीक है। ये हमने कैटल बेल लिया, कहाँ इसको कहाँ रखेंगे हम, लो लो एप्स पे, ऑलराइट, रखा। अब हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, वन, हिप्स को ऊपर लेके आएंगे ताकि हमारा जो हिप मसल है वो एक्टिवेट होगा। दैट्स इनफ. इससे ज्यादा हम स्ट्रेच नहीं करेंगे, इससे ज्यादा स्ट्रेच करते हैं या नीचे जाते हैं तो लो बैक में इशू क्रिएट होता है, लो बैक इंजर होने के चांसेस बढ़ते हैं। इतना सही है, दैट्स इनफ, दैट्स इनफ. आप यू कैन फील, आप जैसे ये परफॉर्म करेंगे ना एक्सरसाइज, आपको फील आएगा कि आपका जो हिप मसल है वहां पे एक टेंशन बढ़ेगा, एक प्रेशर बढ़ेगा, मतलब एक मसल एक्टिवेट होने के आपको एक हिंट मिलेगी।
आपकी नेक ऐसी ही रहेगी, ऑल राइट, ऐसे वैसे नहीं करेंगे, नीचे झुक के ही रहेगी, जिससे आपका नेक पे भी लोड नहीं आएगा, नेक डैमेज होने के चांसेस नहीं रहते। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है फॉर गर्ल्स जिन्हें अपनी लोअर बॉडी अट्रैक्टिव चाहिए। आप ये डेली जब भी आप लेग्स परफॉर्म करें तब अगर आप ये hip thrust परफॉर्म करेंगे, आपको विद इन अ मंथ आपकी लोअर बॉडी में चेंजेस नजर आएंगे। आप इसको मेजर करके रखिए। अब हम बात करते हैं ब्रीथ की। तो हम जब भी कॉन्ट्रैक्ट करेंगे ब्रीथ लेंगे, जब हम रिलीज करेंगे तब ब्रीथ छोड़ेंगे। तो गाइज अब हम परफॉर्म करके देखेंगे, बारबेल से समझेंगे बारबेल से कैसे लगाना है। कैटल बेल से हमारा हो गया है, ठीक है। एज अ beginner मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप पहले कैटल बेल से फॉर्म सीखिए। दो तीन हफ्ते जब भी आप लेग्स परफॉर्म करेंगे आप कैटल बेल से परफॉर्म करिए, जिससे आपका फॉर्म आ जाएगा, फॉर्म समझ में आ जाएगा कि क्या सही फॉर्म है, वेट कहाँ पे आना चाहिए, क्या सही तरीका है, ठीक है, लगाने का। उसके बाद I would suggest कि आप बारबेल से बारबेल के ऊपर आइए। फिर उसके बाद बारबेल पे आप लाइट, मतलब एकदम खाली बारबेल, कोई वेट नहीं होना चाहिए, ठीक है, उस पे परफॉर्म कर लीजिए। जब आपको लगे कि यस आपका फॉर्म सही है तब आप वेट इंक्रीज करिए बारबेल में। ऑल राइट, तो सेम हमने क्या करा था, हमारा ऊपर अपर बैक पीछे पैड पे करा था, चीन हमारी ऐसी है, ठीक है। अगर आप चाहें तो आप अपने जो जिम पार्टनर है उसको बोल सकते हैं इसको लिफ्ट करवाने के लिए, रादर देन हम ही कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात तो है नहीं। सेम बारबेल कहाँ आएगी आपकी, लोअर लोअर एप्स पे। ऑल राइट, लोअर एप्स पे आएगी। अगेन जब वेट रहता है इस पे बारबेल पे वेट रहता है तो ये हमारी बॉडी पे पेन क्रिएट होता है, गड़ता है हमारे। तो क्या होता है, आप चाहें तो एक फॉर्म भी आता है जो कि बारबेल के ऊपर लग जाएगा तो वो आपकी बॉडी पे चुभेगा नहीं। अराउंड दो सौ तीन सौ रुपए का आता है, कोई भी स्पोर्ट्स शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको वो नहीं लेना हो तो हमारी जो एब्स लगाने की मैट आती है उसको हम लपेट लेंगे तो भी वही काम करेगा। ऑल राइट, अभी जैसे कि कोई वेट नहीं है तो मुझे इतना कोई इशू हो नहीं रहा है, ठीक है। सेम अपर बैक पैड पे है, चीन हमारी टूवर्ड्स डाउन, जिससे हमारी नेक पे कोई इंजरी होने के चांसेस नहीं रहे। लेग्स ज्यादा आउटसाइड नहीं है, नॉर्मल रेंज, पैरों की जो चौड़ाई है वो भी सेम है, ठीक है। नाउ हम बारबेल को आप चाहें तो ऐसे भी लिफ्ट कर सकते हैं या ऐसे भी पकड़ सकते हैं, ठीक है। Now all the way to contract, one two.
थ्री, अगेन इससे ज्यादा हमको नीचे नहीं बैठना है, ज्यादा बैठेंगे आपको एक अलग ही अनवांटेड पेन लो बैक पे आएगा, वो हमके, वो हमको नहीं लेना है, ठीक है। इतना सही है, उसमें आपका रेंज हो रहा है, ठीक है। वन टू, ठीक है, ब्रीथ।
इसमें भी ब्रीथ वही लेना है, वैसे ही लेना है जैसे हमने कैटल बेल से ली थी। जब लिफ्ट कर रहे थे ब्रीथ ले रहे थे, जब हम रिलीज कर रहे थे ब्रीथ छोड़ रहे थे। ऑल राइट, अब मैं बहुत एक इंपॉर्टेंट बात करता हूँ। अगर आपकी बॉडी में फैट परसेंटेज ज़्यादा है, आप मोटे हैं, लेग्स वर्कआउट परफॉर्म नहीं करते हैं, hip thrust नहीं लगाते हैं, मैं आपको सजेस्ट करूँगा सबसे ज़्यादा कैलोरीज बर्न होती है लेग वर्कआउट में, सबसे ज़्यादा फैट परसेंटेज अगर ड्रॉप कर सकते हैं तो लेग्स वर्कआउट में आप ड्रॉप कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ वीक में दो बार लेग्स वर्कआउट परफॉर्म करिए, hip thrust लगाइए। अगर आपके, आप मोटे हैं, एक्सेस आपका बी एम आई ज़्यादा है, अगर आपकी बॉडी का बॉडी मास इंडेक्स ज़्यादा है, तो आप वीक में दो बार लेग्स को टारगेट करें, जिससे क्या होता है तीन तीन चार चार दिन की गैप में हम लेग को टारगेट करेंगे तो हमारा जो लेग मसल है वो रिकवरी भी होगी उनकी और फैट परसेंटेज भी कम होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा फैट परसेंटेज कम होता है तो लेग्स वर्कआउट में होता है। स्टेमिना हमारा जो बढ़ता है एक डेडलिफ्ट में, एक स्क्वाट्स में और एक बेंच प्रेस में सबसे ज़्यादा स्टेमिना इंक्रीज हमारा इनमें ही होता है, ठीक है। मेज़र करके रखिए, मैं लिख के दे रहा हूँ आपका अगर लोअर बॉडी अगर आपको अट्रैक्ट करना है, जो भी गर्ल्स या जो भी आपको आपका गोल हो लोअर बॉडी को लेकर, अगर आपको अट्रैक्ट करना है आप hip thrust लगाइए। जब भी लेग्स परफॉर्म करेंगे आप ऐसे ही, आप इस वीडियो को सेव करके रख लीजिए, जिम जाओ देख लो, लगाओ, ऐसे ही परफॉर्म करो। मैं लिख के दे रहा हूँ आपका lower body a day by day changes आने लगेंगे। ऑल राइट, तो आज के लिए इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। हम फिर कुछ ना कुछ नया लेके आएंगे आप लोगों के लिए। तब तक के लिए आप ध्यान रखें खुद का, अपने घर वालों का, और मेक श्योर आप ये चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए, गुड बाय, टेक केयर।